नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की तमाम अलग अलग भर्तियों को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed के मुद्दे को लेकर भी एक बड़ी जानकारी निकल कर आ रही है, उसके बारे में भी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ सबसे पहले online Adda for study channel के माध्यम से मिलती रहें। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी कॉम्बैट में हिस्सा लेना बिल्कुल ना भूलें, जो कि शुरू हो रहा है तेरह मार्च 2022 दोपहर बारह बजे से, जिसको आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू RGAUTAM10 लगाकर आप सभी इसमें एनरोल भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल आप सभी के लिए फ्री होगा। एसएससी मेगा कॉम्बैट जो कि सीजीएल प्रीलिम्स एग्जाम के लिए होगा। इसमें आप सभी रिवॉर्ड्स भी जीत सकते हैं। इसके अलावा पढ़ाई के साथ साथ बहुत सारे गिफ्ट जीतने का मौका होगा, जैसे कि डेल का लैपटॉप, सैमसंग मोबाइल, इसके अलावा smart watch, JBL speaker, Google Home Mini, इसके अलावा और भी अमेजोन के वाउचर्स। यहाँ पे आपका जो पैटर्न होगा वो सीजीएल एग्जाम के देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा हंड्रेड रैंकर्स को यहाँ से बहुत सारे गिफ्ट वाउचर्स मिलेंगे। तीन हज़ार रैंकर्स जो होंगे उनको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी। कॉम्बैट आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा और आपको real time all India rank भी देखने के लिए मिलेगी। तो देर किस बात की, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करें, RGAUTAM10 लगा के एनरोल करना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले दोस्तों अगर बात की जाए प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed के मुद्दे को लेकर, जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed के मुद्दे को लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में गया हुआ है। हाल ही में राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से प्राथमिक शिक्षक भर्ती से B.Ed छात्रों को बाहर कर दिया गया था और वजह यहाँ पे ये बताई गई थी कि B.Ed अभ्यर्थी प्राथमिक के लिए एलिजिबल नहीं है। उसके बाद जो B.Ed अभ्यर्थी थे जिन्होंने यहाँ पर राजस्थान प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आवेदन किए थे, वो इस फैसले से नाराज होकर सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब पहली सुनवाई हुई तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने भारत सरकार इसके अलावा एनसीटीई को बुलाया कि वो आकर इस मुद्दे को लेकर अपना जवाब दाखिल करें। एनसीटीई की तरफ से अपना जवाब दाखिल कर दिया गया था, लेकिन भारत सरकार की तरफ से यहाँ पे क्या जवाब दाखिल किया गया इसकी जानकारी नहीं मिली थी। लेकिन इसी बीच B.Ed के मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिल रही है। सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री के माध्यम से जारी नोटिस को अगर समझें या, या फिर इसको आप भी दूसरे शब्दों में कहना चाहें तो आपको देखने के लिए मिलेगा तीस हज़ार सात सौ अठारह दो हज़ार इक्कीस आप सभी के सामने है। देवेश शर्मा बनाम यूनियन ऑफ इंडिया आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, जिसमें जानकारी आप सभी के सामने लिखी हुई है कि आपके मुद्दे को लेकर जो मामला है वो लिस्टेड हो चुका है और इसकी जो सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी बाईस दो दो हज़ार बाईस आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिला, मतलब कि बाईस दो दो हज़ार बाईस को इसकी आपको सुनवाई देखने के लिए मिली थी। उसके बाद यहाँ पे लिस्टेड करवाया गया था, लेकिन अभी तक लिस्टेड नहीं हुआ था। अब ऐसे में कंप्यूटर जनरेटेड डेट आ चुकी है, मतलब कि पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस को इसकी आपकी सुनवाई देखने के लिए मिलेगी। आगामी पंद्रह तारीख को सुप्रीम कोर्ट के अंदर B.Ed बनाम बीटीसी मामले को लेकर सुनवाई होने वाली है। अब यहाँ से देखना दिलचस्प होगा क्योंकि पांच राज्यों के अंदर चुनाव चल रहे थे तो उस समय पे अलग-अलग मामले देखे जा रहे थे। अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगली सुनवाई पंद्रह तारीख, मतलब कि इसी पंद्रह तारीख को होगी और उस समय पे एनसीटीई के माध्यम से, भारत सरकार के माध्यम से क्या जवाब लगाया जाता है ये भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि यहाँ पे लाखों B.Ed अभ्यर्थियों का जो भविष्य है वो एनसीटीई और भारत सरकार के जवाब के ऊपर टिका हुआ है। फिलहाल यहाँ से अपडेट पूरे तरीके से क्लियर है कि पंद्रह तारीख को B.Ed को लेकर सुनवाई होने वाली है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर तीन भर्तियों को लेकर मुख्यमंत्री के फैसले के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार का आगमन हो चुका है। अब किस सरकार ने कितने दावे किए थे, कितने वादे किए थे, उन सभी से हटकर अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री योगी की तरफ से यहाँ पे अब भर्तियों को लेकर क्या किया जाएगा इसको लेकर जानकारी लेने का प्रयास हुआ, क्योंकि लगातार अभ्यर्थी कहीं ना कहीं अपने अपने मुद्दों को लेकर परेशान थे। चाहे अगर बात की जाए ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में, तो इसके बारे में जानने का प्रयास अधिकारियों के माध्यम से किया गया। अधिकारी कहीं ना कहीं ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर पूरे तरीके से यहाँ से बैठ चुके थे। उनको लगता था कि जब सरकार बनेगी तभी कुछ होगा। अब लेकिन वर्तमान सरकार फिर से वापस आ चुकी है और इसको लेकर जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि जल्दी मुख्यमंत्री के माध्यम से बेसिक शिक्षा विभाग के साथ एक बैठक की जाएगी और उसके अंदर ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में भी जानकारी आपको देखने के लिए मिलेगी। कई अधिकारियों के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिली है कि यहाँ पे आप सभी के लिए अब खुशखबरी बहुत जल्द मिलने वाली है। ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर आगामी 20 मार्च तक का जो समय होगा वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा और उसके बाद में इस भर्ती प्रक्रिया के प्रोसेस को बहुत जल्द शुरू कर दिया जाएगा। पहला रीज़न ये होगा कि वर्तमान सरकार दोबारा से आ चुकी है तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर प्रेशर भी होगा। जो पुरानी भर्तियां लटकी हुई हैं, जिनको दिसंबर में पूरा हो जाना चाहिए था, वो यहाँ से अप्रैल तक अभी तक लटकी हुई हैं। इसके अलावा दूसरा प्रेशर ये भी है कि जब यहाँ पे मुख्यमंत्री के साथ बैठक की जाएगी तो उसके अंदर कहीं ना कहीं तमाम उन भर्तियों के बारे में जानकारी मांगी जाएगी जो पहले हो चुकी हैं या फिर जो वर्तमान के अंदर चल रही हैं। तो ऐसे में अधिकारियों के माध्यम से कहीं ना कहीं हड़कंप देखने के लिए मिल रहा है। और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अगर बात की जाए, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप सभी को ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के प्रोसेस के बारे में जल्द शुरुआत देखने के लिए मिलेगी। इसकी जानकारी अधिकारियों के माध्यम से दी गई है। अधिकारियों का कहना है कि जल्दी एक प्रस्ताव बनाकर भेजा जाएगा और इससे संबंधित जो परिणाम को लेकर दिक्कतें पीएनबी के साथ देखने के लिए मिल रही थी, इनके बारे में भी जल्दी आपको स्पष्टीकरण देखने के लिए मिलने वाला है। मतलब यह है कि ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती एक बार फिर से पटरी पर लौटने वाली है, अगर सब कुछ ठीक रहता है तो। ये बात हो जाती है ऐडेड जूनियर को लेकर। जिन छात्रों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा मुख्यमंत्री के माध्यम से दो और नई मतलब दो और भर्तियां आप सभी की डिमांड पे होंगी। पहली भर्ती अगर बात की जाए 6800 को लेकर, क्योंकि का भी मामला न्यायालय में लटका हुआ है। पिछली बार जब कोर्ट में सुनवाई देखने के लिए मिली थी तो यहाँ पे कहीं ना कहीं 6800 को लेकर हाईकोर्ट की तरफ से पूछा गया था कि सरकार इन 6800 पदों को कैसे भरेगी। अब यहाँ से कहीं ना कहीं बेसिक शिक्षा विभाग के माध्यम से अपना जो जवाब है वो दाखिल किया जाएगा और वही जवाब अंतिम आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इससे पहले ना तो एजी बहस करने के लिए तैयार थे और ना ही बेसिक शिक्षा विभाग बहस करने के लिए तैयार था, क्योंकि उनको नहीं पता था कि वर्तमान के अंदर कौन सी सरकार बनने वाली है। अब ऐसे में मुख्यमंत्री योगी के माध्यम से पहला ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती और दूसरा अगर बात की जाए तो यहाँ पे 6800 शिक्षक भर्ती के प्रोसेस को शुरू करवाया जाएगा और ये जो दोनों प्रोसेस होंगे वो आपको इसी महीने के अंत तक आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अब यहाँ पे ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा। हालांकि ऐडेड जूनियर के अंदर अभी न्यायालय को लेकर मामला ऐसा कोई नहीं है, लेकिन 6800 के अंदर जब तक हाई कोर्ट में सुनवाई नहीं हो जाती उससे पहले कुछ होने की संभावना बहुत कम है। ये बात हो जाती है दो भर्तियों के बारे में। इसके अलावा अगर बात की जाए तीसरी भर्ती को लेकर, उसको लेकर भी मुख्यमंत्री के माध्यम से बहुत जल्द फैसला लिया जाएगा, जो कि संबंधित है अड़सठ हज़ार पाँच सौ के लगभग बचे हुए बाईस हज़ार पदों के बारे में। अगर आप सभी को याद होगा तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बचे हुए बाईस हज़ार पदों को लेकर राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के माध्यम से भी जानकारी दी गई थी। इसके अलावा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के माध्यम से भी अपनी अंतिम रिपोर्ट सौंपी जा चुकी है, जो कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी तीन मार्च दो हज़ार बाईस को, मतलब कि अब से कुछ ही दिन पहले उनके माध्यम से इस रिपोर्ट को जारी किया गया था, जिसमें उनके माध्यम से कहा गया कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, इसके अलावा ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती और बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस, इन सभी की तरह ओबीसी छात्रों को पाँच परसेंट की छूट दी जाए, जिसके अंदर डेढ़ सौ में से साठ अंक अर्थात चालीस प्रतिशत उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को नियुक्ति यहाँ पे दी जानी चाहिए। जिसको लेकर उनके माध्यम से ये भी कहा गया था कि आगामी पंद्रह दिनों के अंदर इसको लेकर जो आख्या है वो उपलब्ध करवाई जाए। तो इसके पंद्रह दिनों का समय आप जानते हैं कि अठारह मार्च दो हज़ार बाईस तक वैलिड है। अब इसको लेकर मुख्यमंत्री के सामने भी रखा जाएगा। अधिकारियों का कहना है कि बाईस हज़ार को लेकर अभी उनके माध्यम से कोई फैसला नहीं है, लेकिन जल्दी इसको लेकर मुख्यमंत्री के सामने रखा जाएगा, जो कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का ऑर्डर है। और उसके बाद से बाईस हज़ार पदों को लेकर यहाँ से जो फैसला है वो आपको देखने के लिए मिल सकता है। एनसीबीसी ने इस बात को कंसीडर किया है कि पाँच परसेंट का घोटाला हुआ था, अब इन पाँच परसेंट की सीटों को भरा जाए। जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पे होते हैं उनको बाईस हज़ार के सापेक्ष नियुक्ति देने का जो आदेश है वो दिया गया है। तो ऐसे में इन तीनों शिक्षक भर्तियों से संबंधित जो अभ्यर्थी होंगे उनके लिए खासी खुशखबरी देखने के लिए मिलेगी। पहला ऐडेड जूनियर, दूसरा छह हज़ार आठ सौ और तीसरा आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा बाईस हज़ार के बारे में, जिसको लेकर जल्दी मुख्यमंत्री के माध्यम से अलग-अलग जो आदेश हैं वो जारी होने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।